हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक रिव्यू लेके आया हूँ। एक्चुअली छः न्यू फ़ोन्स का, छः न्यू फ़ोन्स तो नहीं है, अभी काफ़ी कुछ पुराने भी हैं और कुछ नए भी रिलीज़ हुए हैं, लेकिन कुछ अभी ट्वेंटी थाउजेंड के बजट के अंदर जो best in twenty thousand budget के अंदर है, क्योंकि फ़ोन्स जो हैं अभी आपको पता है जीएसटी की वजह से काफ़ी महंगे हो चुके हैं और ख़रीदते हैं अगर पच्चीस हज़ार का फ़ोन लेने जाते हैं तो बत्तीस हज़ार का मिलता है जीएसटी लग के, कोई कोई तीस हज़ार का फ़ोन है तो चालीस हज़ार का लगता है। तो फ़ोन्स क्या है कि नई टेक्नोलॉजी भी बदलती रहती है, तो ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर जो बेस्ट सिक्स फ़ोन्स हैं वो मैं आपको बताता हूँ कि हमें कौन से लेने चाहिए इस टाइम में, और जिनमें हमें ज़्यादा बेनिफिट भी है और जिनका प्रोसेसिंग पावर भी अच्छा है और जो तकरीबन हमें आराम से दो से तीन साल भी अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं टेक्नो सचिन और पता करते हैं कि कौन से वो छः फ़ोन्स हैं जो हमारे अंडर ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर बेस्ट फ़ोन्स हैं। जो छठे नंबर पे फ़ोन है, सिक्स नंबर पे फ़ोन है, उसको मैंने रखा है Poco m2pro को। और जो Poco m2pro है ये आपको मिल रहा है सिक्स जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी के साथ, और एक्सपेंडेबल है उससे पाँच सौ बारह जी बी, ठीक है। और इसकी कीमत है सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जो अभी फ़्लिपकार्ट के जो बोनांजा सेल में मिल रहा है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो छठे नंबर में मेरी ये रिकमेंडेशन रहेगी कि आप पोको एम टू लें। अब इसमें क्या छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी आपका हार्ड डिस्क और अप टू पाँच सौ पाँच सौ बारह जी बी इसका। इसके अंदर आपको फुल एच डी डिस्प्ले मिलता है six point six seven inch का, और साथ साथ में इसको आपको मिल जाएगा forty eight megapixel, eight megapixel, five megapixel, two megapixel का एक क्वाड कैमरा सेटअप, एक सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी फ्रंट कैमरा, और फाइव थाउजेंड एम ए एच की बैटरी है और क्वालकॉम सेवन ट्वेंटी जी है इसके अंदर। आ, तो वन ईयर की वारंटी भी है इसमें। तो सिक्स नंबर पे ये जस्टिफाई करता है सिक्स सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में जो अभी मिल रहा है। तो में आ, ये है Realme six Pro। अब ये Realme six Pro अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा है फ्लिपकार्ट पे, और सिक्स जी बी रैम है, वन ट्वेंटी एट जी बी इसका इंटरनल स्पेस है, और expandable up to two fifty six G B है, और सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की फुल एच डी डिस्प्ले है इसकी Realme सिक्स प्रो की, और इसमें forty three hundred M H की बैटरी है, और Snapdragon seven twenty G processor है, थर्टी वाट का फ्लैश चार्ज है। और बस ये इसका, इसलिए इसको अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रखा क्योंकि मेनली सेवन ट्वेंटी जी प्रोसेसर के साथ में ठीक है, फाइव फाइव फिफ्थ पोजीशन को ये सेटिस्फाई करता है। दोस्तों फोर्थ पोजीशन में रखा है एक नॉन चाइनीज़ ब्रांड जिसे हम जानते हैं Samsung m31 के नाम से। अब ये Samsung m31 का फ़ोन काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा सेल कर रहा है, और अगर आपको नॉन चाइनीज़ फ़ोन नहीं चाहिए तो अंडर ट्वेंटी थाउजेंड में ये बेस्ट फ़ोन है, बेस्ट नॉन चाइनीज़ की में। अब इसमें क्या क्या मिल जाता है हमें, सबसे अच्छी बात है इसके अंदर सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी है, Samsung Exynos nine octa core processor है और आपका 6.4 inch full HD super AMOLED display है। इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, ये ध्यान रखना है कि अगर आपको कोई सुपर एमोलेड डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए अंडर ट्वेंटी थाउजेंड, वो भी नॉन चाइनीज़, तो वो सैमसंग का ही है, Samsung m31. और front camera 32 megapixel, 64 megapixel, 8 megapixel, 5 megapixel, 5 megapixel का क्वाड कैमरा सेटअप है। मेरे रिकमेंडेशन में फोर नंबर पे ये है, इसीलिए ये फ़ोन है, टोटली रिकमेंडेड। तीसरे नंबर पे फ़ोन है। अब ये फ़ोन जो है एक फ्लैगशिप प्रोसेसर वाला फ़ोन है, इसके अंदर Kiran 980 है और आप समझ गए होंगे कौन सा किसका बात कर रहा हूँ मैं। ये ऑनर का 20 है, Honor 20 जो अमेज़ोन पे इस टाइम बाईस हज़ार रुपये, बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। अब इसकी खास बात क्या है, एक तो इसमें फ्लैगशिप प्रोसेसर है, छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का इसका, आ, इसका अप, अपना रैम है, इसका छः जी बी रैम और अट्ठाईस जी बी मेमोरी है इसकी, और 48 megapixel, 60 megapixel, 2 megapixel, 2 megapixel और इसमें माइक्रो लेंस भी है, ए आई क्वाड कैमरा सेटअप है और थर्टी मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है इसके अंदर, और सिक्स जी बी एक सौ अट्ठाईस बताई दिया। और डिस्प्ले काफ़ी अच्छी है, मैजिक you आई के साथ आता है ये, और side mounted fingerprint fingerprint scan है इसके अंदर, और three seven thirty three seven five zero M H की इसमें बैटरी है। लेकिन कमाल की बात यह है कि इसमें इसके पैक में ही हमें सुपर चार्जर मिल जाता है और वो सुपर चार्जर इसको आराम से फुल चार्ज कर देता है with in forty five, forty five minutes के अंदर फुल चार्ज कर देता है। तो यानी कि अगर पंद्रह मिनट भी लगाते हैं तो आपको अच्छी खासी बैटरी मिल जाती है। तो रिकमेंडेड है। अगर बस ऑनर का एक ही दिक्कत है कि अभी लाइसेंस इसका गूगल पे डिसकंटिन्यू हुआ है, पता नहीं रिन्यू होगा या क्या दिक्कत ना होगी पता नहीं, लेकिन अभी जहाँ जहाँ तक मुझे लग रहा है शायद चलेगा, क्योंकि मेरे पास भी एक ऑनर का वी ट्वेंटी है, वो भी काफ़ी अच्छा फ़ोन है। तो इसमें भी चिपसेट काफ़ी अच्छा है, फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर है। पहले लेते कुछ साल पहले तो तकरीबन एक साल पहले, डेढ़ साल पहले यही तकरीबन चालीस हज़ार का फ़ोन मिलता है, पैंतीस हज़ार का फ़ोन मिलता है, लेकिन इस टाइम ये बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का मिल रहा है। तो भाई सही बता रहा हूँ, पॉकेट रॉकेट है ये वाला फ़ोन, इसलिए ये तीसरे नंबर पे रिकमेंडेड है। तीसरे नंबर पे जो फ़ोन है वो है एक थोड़ा पुराना फ़ोन है, कुछ टाइम पुराना हो चुका है, लेकिन अगर आप कहें तो अभी भी इसके अंदर जो चिपसेट दिया हुआ है और जो इसका सुपर एमोलेड स्क्रीन है, हाँ सुपर एमोलेड स्क्रीन इसमें ये है Realme का एक्स टू, Realme का एक्स टू जो कि सिक्स जी बी रैम और एक, इसको एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम के साथ आता है। इसमें sixty four megapixel, eight megapixel, two megapixel, two megapixel का क्वाड कैमरा सेटअप है, बत्तीस मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है और कीमत है इसकी उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। कभी अवेलेबल होता है कभी नहीं होता है, लेकिन अगर मिल जाए तो बेस्ट फ़ोन है। इसलिए मैंने इसको सेकंड नंबर पर रखा है क्योंकि इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, साथ में थर्टी वाट का, थर्टी वाट का वूक 4.0 चार्ज है, तो चार्जिंग भी बहुत अच्छी करेगा, आ, इसलिए ये सेकंड नंबर पे है। Realme x to उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम और सिक्स जी बी रैम के साथ। अब हमेशा जो फ़ोन लें को हमेशा कोशिश करें कि आजकल के टाइम में सिक्स जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम के साथ ही लेना है, उससे कम का फ़ोन तो लेना ही नहीं है, क्योंकि कैमरे की ऐप्स और जो ऑपरेटिंग सिस्टम और जो अपडेट्स लेता है तो बहुत दिक्कत होती है। उसके बाद चौंसठ जी बी की जो मेमोरी कार्ड है और जो अनबिल्ड मेमोरी होती है वो काफ़ी नहीं पड़ती। तो हमेशा एक क्राइटेरिया बना लीजिए अपना कि भाई एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम और सिक्स जी बी रैम तो चाहिए ही चाहिए, चाहिए ही चाहिए। और बीस हज़ार के अगर ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर कोई फ़ोन है तो उसके अंदर स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी या सेवन ट्वेंटी होना चाहिए। और अगर चाइनीज़ फ़ोन है जैसे ऑनर का नाइन एट्टी जो मिल रहा है, जिसमें आ, क्या कहते हैं किरण का नाइन एट्टी है, तो वो तो फ्लैगशिप है ही। अब दोस्तों जो नंबर वन पे जो हमने फ़ोन रखा है उसको बहुत ही ANALYSE करने के बाद ही रखा गया, बहुत ANALYSE करने के बाद, क्योंकि अभी जो उसमें चिपसेट आ रहा है that is seven thirty, seven thirty G Snapdragon का, और सिक्स जी बी रैम है उसकी, एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम है, और हैंडसेट कौन सा है, कैमरे के लिए भी अच्छा है, बैटरी के हिसाब से भी अच्छा है। हैंडसेट है Poco X two, Poco X two जो कि मिल रहा है सिक्स जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम के साथ अट्ठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो ये इस टाइम नंबर वन मेरी रिकमेंडेशन है कि आप इसको ले सकते हैं आँख बंद करके, क्योंकि कैमरा भी अच्छा है, बैटरी बैकअप भी अच्छा है, और फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी है इसके अंदर, क्वालकॉम और फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। तो फ़ोन काफ़ी अच्छा है और क्वाड कैमरा सेटअप है। क्वाड कैमरा सेटअप में sixty four megapixel, eight megapixel plus two megapixel plus two megapixel, ये एक क्वाड कैमरा पीछे का रियर कैमरा, और twenty megapixel plus two megapixel का ड्यूअल फ्रंट कैमरा भी है इसके अंदर। तो हाईली रिकमेंडेड अट्ठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में Poco x2। इसका एक और वेरिएंट आता है, अगर आप थोड़ा सा अपना बजट बढ़ाएंगे, थोड़ा सा अपना जब बजट बढ़ाएंगे तो एक वेरिएंट होता था Poco X two the two fifty six G B वाला वेरिएंट। अब इसमें क्या है, एट जी बी रैम है, two fifty six G B ROM है, तो ये वैल्यू फॉर मनी में कहलाया जाएगा। इसका वैसे छः जी बी रैम वाला भी अच्छा है, लेकिन to fifty six G B वाला लेते हैं तो वो भी बहुत बढ़िया है, that is very best. तो मैं तो चाहता हूँ कि वो मिल जाए, वो ज़्यादा बढ़िया है। अगर आपको लेना ही है Poco x2 तो to fifty six G B वाला ले सकते हैं, इक्कीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का है। अपना फ़ोन एक्सचेंज करने के बाद हो सकता है थोड़ा और सस्ता पड़ जाए, तो Poco X two two fifty six G B या Poco X two one twenty eight G B मेरी रिकमेंडेशन है, that is number one on list.
ये सारे फ़ोन जो थे अच्छे फ़ोन हैं, लेकिन मैंने अकॉर्डिंग टू उनके प्रोसेसर और अकॉर्डिंग टू उनके जो अभी जो फुल एच डी डिस्प्ले या सुपर एमोलेड उसके हिसाब से मैंने उनको दिए। तो अपने हिसाब से देख सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे। आ, एक फ़ोन जो सिर्फ एक Honor 20 है जो अमेज़ोन में मिल रहा है, बाकी सारे फ्लिपकार्ट में मिल रहे हैं। और thank you very much. ये मेरी एक छोटी सी रिकमेंडेशन थी कि अंडर ट्वेंटी थाउजेंड कौन से फ़ोन अच्छे हैं और कौन से नहीं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, लाइक्स कीजिए और शेयर कीजिए मेरी आने वाली नई वीडियोस के लिए। Techno Video सचिन आपसे विदा लेता हूँ।